नमामि रामं रघुवंशनाथम। ये हैं श्रीमान उद्धव ठाकरे, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री, और बहुत जल्दी एक्स कहलाएंगे, यानी भूतपूर्व कहलाएंगे, यानी कि इनकी कुर्सी चली जाएगी। भाजपा के साथ गठबंधन करके इन्होंने विधानसभा का चुनाव लड़ा और इनको 51 सीट्स आई और भाजपा को 105 सीटें आई। जिद तो इनकी देखिए कि साहब मेरी सीटें कम भली हो, मुख्यमंत्री मैं बनूंगा, मैं भाजपा को नहीं बनने दूंगा। इसमें कांग्रेस एनसीपी इनके साथ आए और कम विधायक होने के बावजूद भी उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री बन गए। मुख्यमंत्री बन जाना अच्छी बात है, आपने इतना गोटी भिड़ाया और आप बन गए, खुशी की बात है। लेकिन उसके बाद उद्धव ठाकरे ने अपना चारित्रिक दुस्साहस दिखाना शुरू किया। बाला साहब ठाकरे जिस बात के लिए जाने जाते थे, जिस हिंदुत्व के लिए जाने जाते थे, जिस सिंहनाद के लिए जाने जाते थे, उद्धव ठाकरे ने उन मुद्दों से अपने आप को अलग कर लिया। अब हिंदुत्व के मुद्दे से इन्हें क्या मतलब, इन्हें तो कुर्सी मिल गई। और हिंदुत्व के मुद्दे को उठाएंगे तो सोनिया मैडम और शरद पवार साहब इनसे नाराज हो जाएंगे। हालात ये रहे कि साधुओं को घींच घींच के मारा जाता रहा, मीडिया और हिंदुस्तान चिल्लाता रहा, उद्धव ठाकरे जी इस पर न्याय कीजिए, गिरफ्तारी कीजिए, लेकिन ऐसा इन्होंने कुछ नहीं किया, खाना पूर्ति किया। हनुमान चालीसा का पाठ पढ़ना तो इनके राज में राजद्रोह है। राणा दंपति को लेकर के इन्होंने जेल में डाल दिया। तानाशाही का रवैया तो देखिए, कंगना कंगना रनौत के बिल्डिंग्स को उखाड़ के फेंक दिया जबकि उसका लीगल था। संजय राउत एक अहंकारी व्यक्तित्व है और उनके अहंकार युक्त स्टेटमेंट से इस सरकार को का इस देश को बहुत लॉस हुआ है। कंगना रनौत के बारे में बोलते हैं कि साहब हमने तो उखाड़ दिया, मैंने उनका मकान गिरा दिया, हमारे खिलाफ बोली हमने। प्रजातंत्र है, लोग अपना मत रखेंगे ही, उससे आप सहमत हो या नहीं सहमत हो। अब आप जो उखड़ रहे हैं, एनसीपी के विधायक, कांग्रेस के विधायकों को जहां फंड मिलता था, तवज्जो मिलती थी, इज्जत मिलती थी, शिवसेना के विधायकों को कभी भी उद्धव ठाकरे ने इज्जत नहीं दिया। वो गठबंधन धर्म निभाते रहे और शिवसेना का जो धर्म था उन्होंने भूल दिया, भुला दिया, हिंदुत्व के मुद्दे से हट गए। शिवसेना के विधायक इनके दरवाजे पे खड़े होकर के विनती करते रह गए, हुजूर से मिलने दीजिए, हमको कुछ फंड चाहिए, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ।
यहाँ तक कि EK NAth SINDE जो कि बाला साहब ठाकरे के सबसे प्रिय थे, उनको भी इन्होंने बाईपास करना शुरू कर दिया। कुर्सी की ममता इतनी बढ़ी, सोनिया मैडम से करीबियां इतनी बढ़ी कि ये शिवसेना के विधायकों से दूर हो गए। शिवसेना के विधायक मजबूर होकर के पहले गुजरात में डेरा डाले और उसके बाद ये जा कर के असम में बैठे हैं। अब उनकी संख्या 40 है। किसी भी क्षण इनकी सरकार जा सकती है। हो सकता है कि वीडियो आपके देखने के पहले इनकी सरकार गिर गई, इसका भी वीडियो मुझे बनाना पड़े। एक उल्लू की तरह आप देख रहे हैं तस्वीरों में, उल्लू की तरह उद्धव ठाकरे को दिन में दिखाई देना अब बंद कर दिया है। उनको अब अपने लोग दिखाई नहीं देते हैं। बड़े दुख की बात है। और वो एनसीपी शरद पवार, यही उनकी दो आंखें हैं। शिवसेना के विधायक उनसे अलग हो गए, कहे कि कुर्सी पर बैठने वाला ये उल्लू सचमुच में उल्लू है और अपने लोगों से दूर हो गया है। दिन की रोशनी में उसे हकीकत नज़र नहीं आती है, रात के अंधेरे में ये चलता है। इस उल्लू से दूर हो जाने में ही भलाई है। और शिवसेना के विधायक इनसे दूर हो गए। अब इनकी सरकार आज न कल बहुत जल्द गिर जाएगी, क्योंकि अब इनको विधायकों का समर्थन प्राप्त नहीं है। 51 में।